तीन तरह के लोगों का एक खतरनाक मिक्सचर है मूवी। तो आज के हम इस वीडियो में चर्चा करने वाला the gangster the cop the devil movie के बारे में, जो एक कोरियन मूवी है। 2019 में ये मूवी आई थी। तकरीबन जिसकी लेंथ है वो डेढ़ घंटे के या दो घंटे के इसी टाइम के बीच में इसकी लेंथ रखी गई है। तो सबसे पहले हम इस मूवी की कहानी की अगर हम चर्चा करें तो आप अगर आपने इसका नाम ध्यान से देखा है तो यही होने वाला है इस मूवी के अंदर एक Gangster है, एक पुलिस वाला है और एक Devil यानी एक शैतान है। अब शैतान वो भूत पिशाच वाला शैतान नहीं है, एक इंसान जिसने इंसानियत की सारी हदें पार कर चुकी हैं वो वाला शैतान है। और ये जो मूवी है वो ट्रू स्टोरी यानी कि सच्ची घटनाओं या सच्ची कहानी के ऊपर आधारित मूवी है, जो इस मूवी को और ज्यादा इंटरेस्टिंग बनाता है। अब बात करें कि जो एक ये जो शैतान है वो एक सीरियल किलर है, वो लोगों को मारता है, लड़कियों का रेप करता है, उनको जान से मार देता है। और एक दिन ये एक Gangster जिसका नाम है जांग डोंग सो, एक मिनट, जैंग डोंग सो, मैंने सही से प्रोनाउंसिएट किया I hope so. एक तो इसको याद करने में यार मुझे बहुत ज्यादा टाइम लगा, फिर मैंने इसको प्रोनाउंसिएट किया, फिर भी मैं इसको सही से प्रोनाउंसिएट नहीं कर पाया। क्या अब ये जो किलर है जब इस Gangster के ऊपर हमला करता है तो अब ये Gangster क्या करता है, इसको पकड़ने के लिए पुलिस वाले के साथ हाथ मिला लेता है। अब इन दोनों की सोच अलग अलग है। Gangster भाई साहब ये अपनी सोच से चल रहा है कि एक बार ये बंदा हत्थे चढ़ जाए, पुलिस वाले का यूज करते हुए एक बंद ये जो किलर है वो हत्थे चढ़ जाए, इसको जान से मार दूंगा। लेकिन जो पुलिस वाला है उसकी यही सोच है कि वो कानूनी रूप से इसको सजा दिलवाना चाहता है। तो कैसे इन चीजों को आगे बढ़ाया जाता है, ये मूवी और ज्यादा कैसे इंटरेस्टिंग बनती है, इस चीज के लिए तो आपको देखो मूवी देखनी पड़ेगी। अब इस मूवी में अच्छा क्या क्या है उसके बारे में अगर हम चर्चा करें तो ये जो एक लड़ाई दिखाई जाती है ना कि Gangster कहता है कि भाई साहब मेरे हत्थे चढ़ गया तो मैं इसको जान से मार दूंगा, लेकिन पुलिस वाला इसको कानूनी रूप से जो सजा दिलवाना चाहता है, तो कानूनी रूप से जो सजा दिलवाने वाली जो एक पार्ट है वो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग है। यानी कि इन्होंने केवल इस चीज के ऊपर फोकस नहीं रखा है इसको पकड़ना है, इसके ऊपर भी फोकस रखा है इसको कानूनी रूप से सजा कैसे दिलाया जाए, जो इस मूवी को बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग दिलचस्प बनाता है। इसके अलावा मूवी में जो Action है वो भी काफी ज्यादा बढ़िया है, मतलब वो एक बहुत अच्छे तरीके से हमारे सामने रखे गए हैं। कॉमेडी सीन भी है इस मूवी के अंदर जो सरप्राइज करते हैं, वाकई में वो मुझे काफी ज्यादा पसंद आए। सीरियल किलर का जो एक रोल है इसके अंदर वो बहुत अच्छा लगा, मतलब हाँ लगता है कि यार वाकई में उसने बहुत बढ़िया काम किया है। मतलब परफॉर्मेंस के मामले में तो हर एक ने बहुत अच्छा काम किया, खासकर जो एक Gangster है माँ यार यार ये ये नाम याद नहीं हो रहे कसम से, बावजूद इसके मैंने लिख रखे हैं तब भी ये मुझसे प्रोनाउंसिएट नहीं हो रहे। तो इन्होंने भी बहुत बढ़िया काम किया। मैं कोरिया के अंदर एक इन्हीं को एक तरीके से कह सकता हूँ कि जब भी इनकी मूवी आती है मुझे मतलब पहचान में आता है कि हाँ भाई साहब इनकी मूवी मैंने काफी बार देखी हुई है। बाकी जितने भी मैंने कोरियन मूवी या कोरियन सीरीज देखी है ना तो उनके नाम याद हुए ना उनके आज तक चेहरे पता कि कौन किसने कितना बढ़िया काम किया था।
लेकिन इन ये, ये एक ऐसे शख्स कहूंगा कि जो मुझे याद रहते हैं बाय फेस, नाम तो याद नहीं हो रहा। इसके अलावा मूवी के अंदर जो Gangster है और जो पुलिस है उनका एक साथ काम करना, जो इनकी केमिस्ट्री है वो भी काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग मुझे लगी। तो ये होगी इस मूवी की अच्छी अच्छी बातें। अगर हम कमियों की अगर बात करें तो देखो, हाँ, एक जो पुलिस ऑफिसर है जो इस मूवी के अंदर जो किलर को, जो साइको है या फिर कोई सीरियल किलर उसको पकड़ना चाह रहा है, तो यहाँ पर जो पुलिस वाला अपने सीनियर के साथ, सुपीरियर के साथ जैसे उनके बीच में बातचीत होती है तो वो बहुत ज्यादा फ्रस्ट्रेट करता है, मतलब बार बार वही सेम डायलॉग यूज हो रहे हैं। अब ये चीज जो है मुझे वो पसंद नहीं है। इसके अलावा मूवी के अंदर जो एक सीरियल किलर वाला जो एक रोल है उसको डेप्थ में भी दिखाया जा सकता था, वहां पर भी मुझे एक कमी सी महसूस हुई। तो ये एक नेगेटिव पार्ट है इस मूवी का। बावजूद इसके कि मूवी मैं कहूंगा कि आप जरूर देखें, एक आपको शुरू से लेकर आखिर तक अपनी जगह से ये तो हिलने नहीं देगी। स्टोरी वाइज काफी बढ़िया है, Action भी काफी बढ़िया है, परफॉर्मेंस भी काफी बढ़िया है। तो मेरी तरफ से देखो इस मूवी को मैं देना चाहूंगा 7.5 आउट ऑफ 10। अगर आप लोगों ने मूवी देखी है तो प्लीज कमेंट करना कि मूवी कैसी लगी, और नहीं देखी है तो बेशक आप इस मूवी को देख सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।